So hello friend, welcome back to our new video. आइए जानते हैं उत्तर प्रदेश के मुख्य समाचार। टॉप 20 न्यूज है। दरअसल आपको बता दें, प्रतापगढ़ और अयोध्या के लोगों के लिए गुड न्यूज है। इसके साथ ही आरबीआई ने लॉन्च किया है एक नया पोर्टल। आपको क्या लाभ मिलेगा इसके बारे में आगे जानेंगे। तो व्हाट्सएप अगर आप चलाते हैं तो आपको कई सारे फीचर्स मिलने वाले हैं। जल्द मिलेगा एआई जनरेट स्टिकर और साथ ही साथ आपको बता दें सोना चांदी के दाम में ब्रेक लगा है। अब आपको कितने दाम में मिलेगा ये जानेंगे। वही पोस्ट ऑफिस की इस स्कीम में पांच हजार रुपए अगर आप हर महीने देते हैं तो आठ लाख रुपए तक मिलेगा। वही चावल दीजिए और टमाटर लीजिए, सरकार की इस नई नीति को आप समझ लीजिए। और साथ ही साथ वेदर के बारे में भी जानेंगे। आप इस वीडियो में अंत तक बने रहिएगा क्योंकि सरकार ने कई सारे नियम भी जारी किए हैं। वही दोस्तों, अगर आप अपने वाहन पर जाति सूचक बोर्ड लगाते हैं तो अब इस पर सख्ती की जाएगी। जानिए क्या पूरा अपडेट है, बने रहिएगा आप हमारे साथ। चलिए शुरू करते हैं। तो आपको बता दें एक गुड न्यूज है, मुंबई से मिला एक और ट्रेन। जानिए पूरा टाइम टेबल क्या होगा। मुंबई से अयोध्या और प्रतापगढ़ आने वाले लोगों के लिए एक अच्छी खबर है। एलटीटी प्रयागराज एक्सप्रेस को अयोध्या तक बढ़ा दिया गया है। इससे प्रतापगढ़ और अयोध्या के लोगों को काफी फायदा होगा। साथ ही मुंबई से अयोध्या के लिए अब तीन ट्रेनें हो गई हैं। एलटीटी प्रयागराज एक्सप्रेसवे को अयोध्या तक बढ़ाया गया है। मुंबई से अयोध्या के लिए अब कुल तीन ट्रेनें चलेंगी। वही दोस्तों, आरबीआई ने बड़ा फैसला लिया है। जी हां दोस्तों, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक नया पोर्टल लॉन्च किया है जिसका नाम उद्गम है। बैंक खातों में बहुत सारे लोगों का अनक्लेम्ड डिपॉजिट पड़ा रहता है, जिसको खोजने में अब मदद होगी। आपको बता दें ये पोर्टल आरबीआई द्वारा जनता के उपयोग के लिए डेवलप किया गया है ताकि उन्हें एक ही स्थान पर कई बैंकों में अपनी बिना क्लेम की हुई राशि को खोज करना आसान हो जाए। तो आप भी इसका फायदा ले सकते हैं अगर आप भी बैंक में पैसा वगैरह जमा किए थे और अनक्लेम्ड नहीं किए हैं। बहुत सारे लोग पैसे ऐसे ही पड़े रह जाते हैं तो आप उसको क्लेम्ड कर सकते हैं। तो इस विषय पर जनता को जागरूक करने के लिए समय समय पर जागरूकता अभियान भी चलाया जा रहा है। तो आरबीआई जनता को अनक्लेम्ड डिपॉजिट का दावा करने के लिए अपने संबंधित बैंकों की पहचान करने और उनसे संपर्क करने के लिए प्रोत्साहित कर रही है। अच्छा, अगर आप भी व्हाट्सएप वगैरह चलाते हैं तो इस नियम को जान लीजिए क्योंकि बहुत सारा फायदा मिलने वाला है। व्हाट्सएप में जल्द मिलेगा एआई जनरेट स्टिकर। चैटिंग करते हुए पर्सनलाइज स्टिकर बना सकेंगे यूजर। बीटा वर्जन के लिए फीचर रोल आउट कर दिया गया है। आपको बता दें, इंस्टेंट मैसेजिंग ऐप व्हाट्सएप ने जल्द यूजर को आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी एआई के जरिए स्टिकर बनाने और उसे शेयर करने का फीचर मिलने वाला है। डब्ल्यू ए बीटा इन्फो की रिपोर्ट के अनुसार यूजर के चैटिंग एक्सपीरियंस को और ज्यादा मजेदार बना देगा। व्हाट्सएप में आपको जल्द मिल जाएगा एआई जनरेट स्टिकर। तो चलिए जान लेते हैं गोल्ड सिल्वर प्राइस के बारे में। अगर आप भी सोना चांदी इस महीने खरीदने वाले हैं या आप कोई योजना बना रहे हैं सोना और चांदी खरीदने का, पहले आप रेट जान लीजिए। उतार चढ़ाव हर महीने लगा रहता है और रोज नया रेट जारी होता है। शुक्रवार को सोने के दाम में कोई बदलाव नहीं हुआ है। देश में 22 कैरेट 10 ग्राम का सोना चौवन हजार एक सौ रुपए का मिलेगा। 24 कैरेट सोने की कीमत उनसठ हजार बीस रुपए है। और साथ ही आप यहाँ पे लखनऊ का रेट देख सकते हैं। 22 कैरेट वाला सोना 10 ग्राम चौवन हजार दो सौ पचास का मिलेगा और 24 कैरेट वाला 10 ग्राम सोना उनसठ हजार एक सौ सत्तर रुपए का मिलेगा। लखनऊ में आप चांदी का रेट जान लीजिए क्योंकि जो अस्सी हजार के करीब पहुंच रही थी चांदी वो अब बहत्तर हजार पांच सौ तक आ गई है। तो सोना और चांदी पर ब्रेक लग गया है, आप चाहें तो खरीद सकते हैं।
तो पोस्ट ऑफिस की इस ढासू स्कीम को जान लीजिए, क्योंकि सिर्फ पांच हजार रुपए आपको जमा करना होगा और आठ लाख रुपए तक मिलेगा। पोस्ट ऑफिस के रिकरिंग डिपॉजिट स्कीम के बारे में बहुत सारे लोग जानना चाहते हैं और पैसे को निवेश करना चाहते हैं, क्योंकि अगर आप सोच रहे हैं सिर्फ आप बैंक में पैसा जमा करेंगे, उसमें जो इंटरेस्ट रेट मिलता है उसी से आपका पैसा बढ़ जाएगा, तो आप बेवकूफ़ी कर रहे हैं। आप इन्वेस्टमेंट करके अच्छा रिटर्न पाना चाहते हैं और सुरक्षित निवेश की तलाश कर रहे हैं तो ये खबर आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। दरअसल पोस्ट ऑफिस की सेविंग स्कीम इस मामले में सही चयन हो गया है, क्योंकि इसमें निवेश को सुरक्षित माना जाता है। दरअसल सरकार ने बढ़ाई है ब्याज दर। केंद्र सरकार की ओर से हाल ही में पोस्ट ऑफिस की इस सेविंग स्कीम पर निवेशकों को मिलने वाले ब्याज की दरों को संशोधित करते हुए बढ़ाया गया है, जहां ब्याज में 6.2 फीसदी को बढ़ाकर अब जुलाई सितंबर क्वार्टर के लिए 6.5 परसेंट कर दिया गया है। इंटरेस्ट रेट में 30 बेसिस पॉइंट का इजाफा किया गया है। आपको बता दें, सौ रुपए से शुरू कर सकते हैं आप निवेश। गौरतलब है कि केंद्र सरकार द्वारा सेविंग स्कीम की ब्याज दरों में तिमाही आधार पर संशोधित करती है और पोस्ट ऑफिस की रिकरिंग डिपॉजिट स्कीम में आप अपनी सुविधा के अनुसार एक साल, दो साल या उससे अधिक अवधि के लिए निवेश कर सकते हैं। तो न्यूनतम आयु 18 साल होनी चाहिए, तो आप भी इसमें निवेश कर पाएंगे। आप महज सौ रुपए में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं और 10 साल तक निवेश कर सकते हैं। कुल 8 लाख रुपए तक का फायदा आपको मिलेगा। सो दोस्तों, चावल दीजिए और टमाटर लीजिए, भारत की इस स्कीम को समझ लीजिए। भारत को टमाटर की सप्लाई कर रहे नेपाल ने कर दी ऐसी मांग कि अब एक बार फिर से टमाटर महंगा हो सकता है। भारत में टमाटर की कीमतें बढ़ गई हैं। ऐसी स्थिति में भारत को पहली बार टमाटर का आयात करना पड़ रहा है। पड़ोसी देश नेपाल मदद के लिए सामने आया है, लेकिन उसने भी एक डिमांड कर दी है। उसने कहा चावल दीजिए और टमाटर लीजिए। और उत्तर प्रदेश में भी टमाटर का आयात किया गया है, लेकिन उत्तर प्रदेश में आपको टमाटर सस्ते में ही मिलेगा। देश में टमाटर की कीमत जुलाई महीने में ढाई सौ के करीब पहुंच गई थी और कुछ जगहों पर तो ये तीन सौ पहुंच गया था। फिलहाल आपको बता दें, टमाटर आपको 60 से 70 रुपए किलो मिलेगा। सरकार की तरफ से टमाटर की आपूर्ति बढ़ाने के बाद टमाटर की जो खुदरा रेट है वो सौ रुपए हो जाएगा और अगर आप बड़े मार्केट में जाते हैं तो 70 से 80 रुपए मिल जाएगा। तो आप निराश ना होइए, टमाटर आपको सस्ते दाम पे मिलेगा। चावल निर्यात करके सरकार आयात करेगी टमाटर। तो चलिए दोस्तों, जान लेते हैं यूपी में वेदर के बारे में, क्योंकि कल से अगले चार दिनों तक बारिश का सामना करना पड़ जाएगा प्रदेशवासियों को। लखनऊ का पारा भी हो जाएगा ठंडा। यूपी में बारिश में कमी आते ही आम जनता गर्मी और उमस से परेशान होने लगी है। फिलहाल आपको बता दें, बीस अगस्त के बाद से बारिश में विस्तार होगा। उत्तर प्रदेश में बीते कुछ दिनों से बारिश कहीं पर हो रही है तो कहीं नहीं हो रही। तो फिलहाल आपको बता दें, बीस अगस्त से भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। इस दौरान पूर्वी हिस्से में एक दो स्थानों पर बिजली गिरने और तेज बारिश का अलर्ट होने का अलर्ट है। शुक्रवार और शनिवार को बांदा, चित्रकूट, कौशाम्बी, मिर्जापुर, प्रयागराज, सोनभद्र और उसके आसपास के इलाकों में भारी बारिश हो सकती है। इसके साथ ही 18 अगस्त को अमेठी, आजमगढ़, बांदा में भी भारी बारिश हुई है। 19 से 23 तक बारिश होगी, आप यहाँ पे देख सकते हैं। 19 और 20 अगस्त को पश्चिमी और पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ स्थानों पर गरज चमक के साथ बारिश होने की उम्मीद है और 21 और 22 को प्रदेश के पश्चिमी और पूर्वी हिस्से में लगभग सभी स्थानों पर गरज चमक के साथ बारिश होगी। तो लगभग सभी जिलों में बारिश का अलर्ट है। लखनऊ में बारिश के भी आसार है, मौसम ठंडा हो जाएगा।
तो यूपी में लिखा जा रहा है इतिहास, ऐसे अफसर बन जाएंगे पहली बार आईएएस। आपको बता दें दोस्तों, एक आईएएस अफसर का रुतबा अलग ही होता है, या तो सब देखते ही हैं, लेकिन इस रुतबे को हासिल करने के लिए उनकी मेहनत के बारे में पता होना चाहिए। यूपीएससी की तैयारी में कैंडिडेट दिन रात मेहनत करते हैं और जो सफलता मिलती है उसका एहसास ही अलग होता है। लेकिन अब तहसीलदार भी आईएएस बन सकता है। पहली बार यूपी के प्रशासनिक सेवा के दो नायब तहसीलदार आईएएस के पद पर प्रमोट किए जाएंगे। इस बार सिलेक्शन लिस्ट 2022 के तहत राज्य कोटे के तहत 22 वैकेंसी को भरी जानी है। यूपी सरकार राज्य कोटे में जिस दो नायब तहसीलदार को आईएएस बनाने जा रही है उनका नाम उमाकांत त्रिपाठी और नरेंद्र सिंह है। तो शादी अनुदान योजना के तहत यूपी सरकार देती है इक्यावन हजार रुपए आर्थिक सहायता। क्या है पात्रता, कैसे करें आवेदन, इसे जान लीजिए, आपको भी लाभ मिल सकता है। यूपी की राज्य सरकार लड़कियों की शादी के लिए सीएम शादी अनुदान योजना चलाती है, जिसमें इक्यावन हजार रुपए गरीब परिवारों को मिलता है। तो आपको कैसे लाभ मिलेगा? वर वधु यूपी के स्थायी निवासी होने चाहिए और गरीबी रेखा से नीचे होने चाहिए। अधिकतम दो बहनों को इस योजना का लाभ मिलता है। और किन दस्तावेजों की जरूरत पड़ती है आप यहाँ पे नोट कर लीजिए। वर वधु का आधार कार्ड लगेगा, voter ID card, PAN card, BPL card, वर वधु का passport size photo, bank account की डिटेल और निवास प्रमाण पत्र लगेगा। अगर आज हो जाए लोकसभा चुनाव तो कौन जीतेगा? यूपी में साफ हो जाएगी सपा बीजेपी को कितनी सीटें मिलेंगी, जानिए बसपा का क्या हाल होगा। 2024 में देश भर में लोकसभा चुनाव होने वाले हैं। इससे पहले विपक्षी दलों ने मिलकर एक गठबंधन बनाया है जिसका नाम इंडिया है। वहीं हर बार की तरह बीजेपी के गठबंधन का नाम एनडीए है। यूपी की 80 सीटों पर भाजपा को मात देने की बात कही जा रही है, लेकिन सर्वे कुछ और ही कह रहा है। टाइम्स now Bharat और ईटीजी ने लोकसभा चुनाव को लेकर सर्वे कराया, जिसमें इस बात का अनुमान लगाया जा रहा है कि अगर चुनाव आज हो जाए तो यूपी में कितनी सीटें किस पार्टी के खाते में आएगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, सर्वे के अनुसार एनडीए गठबंधन को यूपी की 80 सीटों में उनहत्तर से तिहत्तर सीटें मिल सकती हैं। वहीं इंडिया गठबंधन को पांच से नौ, बसपा को एक या फिर अन्य को तीन सीटें तक मिलने का अनुमान है। अगर वोटर शेयर की बात कर ले तो सर्वे के मुताबिक एनडीए को इक्यावन परसेंट से ज्यादा का वोट मिलेगा, इंडिया को अड़तीस परसेंट, बसपा को छह और साथ ही अन्य को साढ़े चार परसेंट का अनुमान है। वहीं यूपी के निकायों में ऑफलाइन टैक्स जमा करने पर रोक लगा दी गई है। लापरवाह अफसरों पर होगी कार्रवाई। उत्तर प्रदेश में नगर विकास विभाग ने नगर निगमों समेत 60 निकायों में सभी तरह के टैक्स ऑफलाइन जमा करने पर रोक लगा दी है। सिर्फ ऑनलाइन टैक्स व लाइसेंस शुल्क जमा होंगे। तो आपको बता दें, यूपी जेई परीक्षा के ग्रुप ई बायो में अयोध्या के धनराज को मिली है पहली रैंक। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, गोसाईगंज के महमूदगंज कस्बे के निकट रहियावा गांव के रहने वाले धनराज चौहान ने यूपी जेई प्रवेश परीक्षा के ग्रुप ई बायो में पहली रैंक पाई है। उन्हें यह सफलता पहले प्रयास में हासिल हुई है। धनराज के पिता ओम प्रकाश चौहान प्राइवेट नौकरी करते हैं और उनकी मां एक कुशल गृहिणी है। तो वाहनों पर जाति सूचक बोर्ड लगाकर कोई नहीं चला पाएगा वाहन, सीएम योगी ने सख्त निर्देश दिया है। यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने वाराणसी में अधिकारियों को सख्त निर्देश दिया है। मुख्यमंत्री योगी ने कहा, वाहनों पर जाति सूचक बोर्ड लगाकर कोई न चलाए वाहन। आपको बता दें, शहर के सीसीटीवी कैमरे प्रत्येक दशा में क्रियाशील रहने चाहिए। अवैध खनन व वसूली पर रोक लगाएं, ऐसा भी उन्होंने बयान दिया, निर्देश दिया है। यानी अगर आप अपने गाड़ी वाहनों पर यदुवंशी या ब्राह्मण या हिंदू ऐसे कोई भी चीजों का जाति सूचक वाहन पर बोर्ड लगाते हैं तो आप पर कार्रवाई हो सकती है।
दोस्तों, ये कुछ अपडेट था जो आपके साथ शेयर किया गया है। I hope आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।